Hello and welcome to fun learning. Football जो विश्व का सबसे लोकप्रिय खेल है और लगभग सभी देशों में ये खेल खेला जाता है। तो चलिए जानते हैं इसकी हिस्ट्री के बारे में। उससे पहले आप हमसे Instagram और फेसबुक पे इन आईडीज़ के द्वारा जुड़ सकते हैं। आज हम फुटबॉल को जिस रूप में देखते हैं या खेलते हैं, ठीक है, उसका जन्मदाता मानते हैं इंग्लैंड को। लेकिन इस खेल का जो प्रारंभ है वो मिस्र से माना जाता है। सबसे पहले फुटबॉल जो है वो मिस्र में खेला गया, लेकिन उस समय जो मिस्र में इस तरह से फुटबॉल नहीं खेला जाता था जिस तरह से कि आज हम उसे देखते हैं। उस समय पर क्या होता था, एक गेंद के जैसे आकार की कोई चीज़ को वो पैर से मारकर खेलते थे। इसलिए ये अनुमान लगाया जाता है कि शायद ये खेल जो है वो वहाँ से ही शुरुआत इसकी हुई होगी। और मिस्र में उस समय इस खेल को क्या कहा जाता था, हारपास्टीन इस खेल को कहा जाता था। फिर इस खेल का प्रसार बाकी जगह पे भी हुआ। रोम में ये खेल काफ़ी लोकप्रिय हुआ। और फिर क्या हुआ, फुटबॉल खेल को कई नामों से जाना जाने लगा। और जबकि इस खेल का जो अस्तित्व है वो 300 बीसी से 500 एडी तक, ठीक है, सूचू नाम से ये चीन में भी पाया गया। और चाइनीज लैंग्वेज में सूचू का क्या मीनिंग होता है कि गेंद को पैर से मारना, ठीक है। जो सूचू नाम है ये खेल क्या है, चीनी सैनिकों में ये काफ़ी लोकप्रिय था, जहाँ पर ये क्या करते थे, सुअर के चमड़े में हवा को भरकर, ठीक है, इस खेल को खेलते थे। फिर धीरे धीरे क्या ये खेल एशिया से यूरोप में पहुंचा, फिर यूरोप से ये इंग्लैंड और उसके पड़ोसी देशों में खेल काफ़ी लोकप्रिय होता चला गया। अब देखिए, जब इंग्लैंड में जो फुटबॉल का प्रसार है वो बारहवीं सदी में हुआ। और इंग्लैंड में क्या है, मंगलवार का जो दिन होता था वो फुटबॉल दिवस के, फुटबॉल डे के रूप में ये बनाया जाता था। और इस दिन क्या होता था, इंग्लैंड में सारे काम जो है वो बंद होते थे, ठीक है। और कभी-कभी तो क्या होता था, सौ-सौ तक की संख्या में यहाँ पे जो है वो खिलाड़ी पहुंच जाते थे खेलने के लिए। इसमें कोई खास रूल नहीं होते थे। अब देखिए, इससे पता चलता है कि इंग्लैंड में ये खेल कितना ज़्यादा लोकप्रिय था। अब यहाँ देखिए, सन 1314 में क्या हुआ, सम्राट एडवर्ड द्वितीय, ठीक है, इन्होंने क्या कुछ सैनिक कारणों की वजह से इस खेल पर प्रतिबंध लगा दिया था। फिर इसके बाद क्या है, रिचर्ड द्वितीय, हेनरी चतुर्थ और हेनरी अष्टम और एलिजाबेथ जो प्रथम थी, इन्होंने भी इस प्रतिबंध को जारी रखा। अगर कोई भी फुटबॉल को खेलता हुआ पाया जाता था तो उसे एक हफ्ते के लिए जेल में रख दिया जाता था। और इन सब जो प्रतिबंध थे इनका कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ा और इसके बाद भी ये खेल जो काफ़ी लोकप्रिय होता चला गया। फिर फिर सन 1815 में क्या है, Eton College ने सबसे पहले इस खेल के जो है वो नियम बनाए। और फिर देखिए, जो First Football Club था वो कौन था, Schefield football Club. और ये क्लब कब बना था, 24 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को ये क्लब बना था। ये पहला फुटबॉल का क्लब था। और जो First Federation थी वो अठारह में London Football Association के नाम से बनी। फुटबॉल का पहला सार्वजनिक नियम बना अठारह में और फिर उसके बाद अठारह में।
और उसके बाद देखिए, चार ब्रिटिश फुटबॉल एसोसिएशन ने IFAB का गठन किया। The international football association board, इसका गठन किसने किया? इन चार ब्रिटिश एसोसिएशन ने किया, जो क्या थी? FA, Scottish FA, FA of Wales and Irish FA. इन्होंने मिलके क्या किया? IFAB का इन्होंने गठन किया, ठीक है। और इसका गठन क्यों किया? कि विश्व स्तर पर जो फुटबॉल के नियम को विकसित और सुरक्षित रखने के लिए इसका गठन किया गया। अब देखिए, जो वर्ल्ड की पहली प्रतियोगिता थी उसको FA कप भी कहते हैं, एसोसिएशन कप भी, ठीक है। और ये कहाँ हुई? लंदन में सन 1871 में चार्ल्स एलकॉक, इनकी जो प्रयत्नों से ये पहली प्रतियोगिता हुई फुटबॉल की। फिर फुटबॉल का पहला इंटरनेशनल मैच ये हुआ 30 नवंबर 1872 को, ये इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच में हुआ, जिसमें क्या एक भी गोल नहीं बनाया गया था। पहली लीग प्रतियोगिता हुई थी फुटबॉल की, वो हुई थी 1888 में, और ये क्या है, विलियम मैकग्रेग ने शुरू की थी। इस खेल में जो विकास हुए, इनके नियमों में जो विकास हुए, इनको पहले देख लेते हैं। अठारह में देखिए क्या हुआ, गेंद हाथ से छू लेने पर हैंड दिए जाने लगा। ये कब हुआ? ये अठारह में। फिर अठारह में क्या हुआ, गोल किक व कॉर्नर किक के नियम बने, ठीक है। अठारह में क्या पहली बार गोल पोस्ट बना। अठारह में क्या हुआ, पहली बार रेफरी द्वारा सीटी का प्रयोग किया गया। फिर अठारह सौ इक्यानवे में क्या हुआ, रेफरी व लाइनमैन दोनों का ही प्रयोग किया गया। अठारह में फुटबॉल मैच में गोल पोस्ट में जाली का प्रयोग किया गया सबसे पहले। फिर अठारह सौ छियासी में ऑफ साइड का नियम बदला, और फिर दोबारा से इस नियम में कब बदलाव हुआ है, 1925 में, ठीक है। उसके बाद देखिए 1870 में क्या हुआ, 11 खिलाड़ियों की जो अनिवार्यता थी ये स्वीकार की गई। फिर 1909 में, ठीक है, गोलकीपर को अलग रंग की जो पोशाक पहनने की का नियम है, अनिवार्यता जो थी वो स्वीकार की गई थी 1909 में। फिर उन्नीस सौ उनतालीस में क्या है, खेलते समय नंबर पट्टी शर्ट पहनने की जो अनिवार्यता थी वो स्वीकार की गई। अब देखिए फुटबॉल की जो वर्ल्ड फेडरेशन है FIFA, ठीक है, federation international de football association, इसकी स्थापना 21 मई 1904 में पेरिस में हुई। मैंने सारी इंटरनेशनल फेडरेशन के ऊपर एक अलग से वीडियो बनाया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। अब देखिए जो पहला वर्ल्ड कप हुआ, ठीक है, फीफा वर्ल्ड कप, जो सबसे पहला वर्ल्ड कप था वो हुआ 1930 में उरुग्वे में, ठीक है, मॉन्टवीडियो शहर में ये हुआ। जैसा कि आप सबको पता है जो फीफा वर्ल्ड कप है वो हर चार साल के बाद ही आयोजित किया जाता है। अभी जो 21वां वर्ल्ड कप हुआ 2018 में, ये रशिया में हुआ, जिसकी विजेता कौन, फ्रांस की टीम रही थी। अब 22वां जो विश्व कप है वो कहाँ पे होगा, 2022 में ये दोहा कतर में ये होगा।
फुटबॉल को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? 1900 के पेरिस ओलंपिक में। और एशियाई खेल में फुटबॉल को कब शामिल किया गया? ये पहले ही एशियाई खेल में शामिल किया है, जो कि हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली में। और जिसके अंदर क्या है, भारत फ़र्स्ट पोजीशन पे था, ठीक है? और ईरान और जापान ये दूसरे और तीसरे नंबर पे थे। और उसके बाद देखिए, एशियन फुटबॉल परिसंघ, एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन, ठीक है, ए एफ़ सी उन्नीस सौ चौवन में इसकी जो है वो स्थापना हुई। देखिए, सबसे पहला अर्जुन पुरस्कार फुटबॉल की फ़ील्ड में मिला पी के बनर्जी को। और ये जो अर्जुन पुरस्कार है, खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को सम्मानित करने के लिए दिया जाता है और इसकी शुरुआत भी उन्नीस सौ इकसठ में ही हुई थी। अब देखिए, जो सबसे पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता थे वो थे सैयद नईमुद्दीन और 1990 में इन्हें ये द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला था। और ये द्रोणाचार्य पुरस्कार क्या है, ये खेल प्रशिक्षकों को सम्मानित करने के लिए ये दिया जाता है और इसकी जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी 1985 में, ठीक है। अब देखिए, फुटबॉल का इतिहास इंडिया में कैसा रहा। इंडिया में फुटबॉल को कौन संचालित करता है? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, ठीक है, ए I F F. इसकी स्थापना कब हुई? तेईस जून उन्नीस सौ सैंतीस को शिमला में। और फुटबॉल की एसोसिएशन कौन है इंडिया में? I F A, Indian football association, जिसकी स्थापना हुई अठारह सौ तिरानवे में। जो इंडियन फुटबॉल एसोसिएशन है वो क्या है? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के ही अंडर ही आती है। और जो गठन किया गया था ये किया गया था पश्चिम बंगाल में फुटबॉल खेल का संचालन करने के लिए। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? कोलकाता में है। और देखिए, भारत की जो प्रथम प्रतियोगिता है वो है डुरंड कप, ठीक है। और डुरंड कप के साथ ही क्या हुआ था, इंडिया में फुटबॉल की शुरुआत हो गई थी। ये देखिए अठारह सौ अट्ठासी में, ठीक है, शिमला में डलहौजी क्लब के द्वारा ये प्रतियोगिता हुई थी। और डुरंड कप प्रतियोगिता जो है वो भारत की सबसे पुरानी फुटबॉल प्रतियोगिता है और ये विश्व की दूसरे नंबर की सबसे पुरानी प्रतियोगिता भी है, ठीक है। सबसे पहले कब है? अठारह सौ अट्ठासी में ये शिमला में खेली गई थी। 1940 तक ये प्रतियोगिता शिमला में ही आयोजित होती थी। अब देखिए ओलंपिक में इंडियन फुटबॉल का क्या प्रदर्शन रहा। अनफॉर्चुनेटली इंडियन फुटबॉल का जो इतिहास है ओलंपिक में काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है। इंडिया ने जो है वो 1948 में लंदन ओलंपिक में सबसे पहले पार्टिसिपेट किया और भारतीय फुटबॉल टीम ने क्या है, नंगे पांव ये मैच खेला था और उन्होंने अपना पहला ही मैच क्या है वो फ्रांस के हाथों ये हार गए थे दो एक से। और उसके बाद दूसरी बार उन्नीस सौ बावन के हेलसिंकी फिनलैंड जो ओलंपिक हुआ उन्होंने प्रतिभाग किया, ठीक है। और इसमें भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए और युगोस्लाविया की टीम से ये हार गई। और उसके बाद 1956 में मेलबोर्न ओलंपिक में इन्होंने तीसरी बार प्रतिभाग किया।
और जो मेलबोर्न ओलंपिक है, ये भारतीय फुटबॉल के लिए अभी तक का सबसे अच्छा ओलंपिक रहा है, क्योंकि इसमें जो भारत है वो पहले ही मैच में उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को चार दो से इन्होंने हराया था। और भारत ने क्या पहली व आखिरी बार ओलंपिक में पहले चार में इन्होंने क्या किया, अपना स्थान बनाया। फिर उसके बाद 1960 के रोम ओलंपिक में इन्होंने लगातार चौथी बार इन्होंने पार्टिसिपेट किया और इस टीम के जो कैप्टन थे वो थे पीके बैनर्जी। और भारतीय फुटबॉल टीम जो है वो क्वार्टर फाइनल के लिए वो क्वालिफाई नहीं कर पाई थी। और और इस ओलंपिक में भारत की टीम ने फ्रांस की टीम को एक एक की बराबरी पे ही रोका था। और इस ओलंपिक के बाद भारत की जो फुटबॉल टीम है वो आज तक ओलंपिक के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई है। इतनी शॉर्ट में फुटबॉल की हिस्ट्री। अगर आप गेम की हिस्ट्री की सारी वीडियो देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप तक सारी वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे।